हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug medical students के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है गाइस। एक और ऑफिशियल लिस्ट जो है आउट हो चुकी है, तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ round one cut off और merit list के बारे में। गाइस एक merit list आपकी जारी हुई है, तो आज इस वीडियो में फुल इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, कितने MARKS तक आपका एडमिशन हो जाएगा, आ, कितने तक पॉसिबिलिटी बन रही है और गाइस स्टूडेंट्स के जो MARKS है वो कितने आ रहे हैं, ठीक है। ये पूरी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet ug all India quota और state quota से रिलेटेड की हर टाइप के इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहे। अब देखिए गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सभी स्टेट्स अपनी काउंसलिंग कंडक्ट करवा रहे हैं। 85% का जो रिजर्वेशन होता है वो स्टेट वाइज अपने सभी पर्टिकुलर जो स्टेट्स अथॉरिटी होती है वो काउंसलिंग कंडक्ट करवाती है। तो ऑलमोस्ट सभी स्टेट्स ने अपने round one का merit list जारी कर दिया है। तो जिन जिन स्टेट्स की merit list जारी हो चुकी है, इवन कुछ स्टेट्स ने तो अलॉटमेंट लिस्ट तक जारी कर दी है। तो जिन जिन स्टेट्स ने जारी की है उससे रिलेटेड वीडियो मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। अब गाइज लेटेस्ट ये है कि एक और स्टेट ने अपनी merit list release कर दी है और रिवाइज्ड merit list है गाइज। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ round one की जो कट ऑफ होगी, कहाँ तक आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लिस्ट ओपन कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैंने ये लिस्ट ओपन कर दी, तो मैं आपको ये बता दूं कि जो स्टूडेंट्स है round one की जो कट ऑफ है, सबसे पहले आप ये देख लीजिएगा आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आपके स्टेट के अंदर टोटल नंबर ऑफ सीटें कितनी है, ठीक है, किस कैटेगरी में कितनी सीटें हैं, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है कि किस कैटेगरी में वो सीटें हैं। तो अपनी कैटेगरी के अंदर सीटें देखिए, फिर आप अपना रैंक देखिए, क्योंकि merit list जब जारी हुई है तो आपका रैंक स्टेट में आप कहाँ पर लाई करते हैं ये देखिएगा। जैसे सबसे पहले यहाँ पर state merit rank है कि स्टेट में स्टूडेंट का क्या रैंक है, ठीक है। नीट में देखिए इन्हीं स्टूडेंट का क्या रैंक था और स्टूडेंट्स के नेम यहाँ है, कैटेगरी यहाँ पर दी गई है, नीट के रोल नंबर स्टूडेंट्स के यहाँ मेंशन है और जो जो MARKS इनने ऑब्टेन किया है वो यहाँ पर है और इस पर्टिकुलर स्टेट का डोमिसाइल स्टूडेंट के पास है कि नहीं है तो ये यहाँ पर दिया गया है। तो अगर मैं बात करूँ सबसे पहले 665 नंबर वाले स्टूडेंट का जो स्टेट रैंक है वो 1 है, ठीक है। तो इस स्टेट का गवर्नमेंट कॉलेज इस स्टूडेंट को मिल जाएगा, जबकि नीट रैंक की हम बात करें तो 2061, अगर एमसीसी के थ्रू ऑल इंडिया कोटा के थ्रू पार्टिसिपेट करते तो इनको गवर्नमेंट कॉलेज, इतना अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज इनको नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पर इनको काफ़ी अच्छा कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 637, 630, 600 नंबर पे तो इनका 10वां रैंक चलेगा, आप देखेंगे। अब मैं सबसे पहले ये बता देती हूँ आपको कि ये किस स्टेट का है। तो गाइज़ ये है आपका त्रिपुरा स्टेट का neet ug merit list है round one की, ये round one की है गाइज, ठीक है। और गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा का ये आपका है।
तो यहाँ से ये पूरी लिस्ट आप देख सकते हैं, टोटल मिलाकर 39 पेजेस है। तो सबसे पहले मैं लास्ट वाला पेज ओपन कर लेती हूँ ताकि ये पता चले कि टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं तो जिन्हें अप्लाई किया है। तो ये देख लेते हैं एक बार वापस से वन से क्यों स्टार्ट हुआ, हाँ, क्योंकि वन से तो ऊपर से स्टार्ट हो चुका था। ये था नॉन डोमिसाइल, जिनके पास त्रिपुरा स्टेट का डोमिसाइल नहीं है उतने ये मैं प्रोविजनल merit list उन स्टूडेंट्स की दी गई है, ठीक है, क्योंकि ऐसे स्टूडेंट्स ने भी अप्लाई किया है जो कि त्रिपुरा से बिलोंग नहीं करते हैं तो उनके अलग से लिस्ट दी गई है, और जो स्टूडेंट्स त्रिपुरा से बिलोंग करते हैं उनके अलग से लिस्ट दी गई है, वो 400, अ, टोटल स्टूडेंट्स है, ठीक है, जिनने, अ, जो त्रिपुरा स्टेट के हैं। और मार्क्स गाइज आप देखें तो काफ़ी कम मार्क्स वाले स्टूडेंट्स जो है, अ, उनने भी पार्टिसिपेट किया है, आप देख सकते हैं। तो त्रिपुरा स्टेट के अंदर तो बहुत ही कम स्टूडेंट्स हैं जिनने अप्लाई किया है, और ये अदर स्टेट के स्टूडेंट है 89, 89 स्टूडेंट अदर स्टेट के हैं, 400, मतलब टोटल मिलाकर त्रिपुरा स्टेट में 489 स्टूडेंट्स ने ही round1 के लिए रजिस्ट्रेशन किया है, ठीक है। तो चांस जो है काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये भी आपका डिपेंड करता है कि त्रिपुरा के अंदर, आ, टोटल दो ही कॉलेजेस है, उनके अंदर सीटें कितनी है तो स्टूडेंट्स का सिलेक्शन भी उतना होगा। लेकिन ये मानकर चलिए जितने स्टूडेंट्स हैं उनका हाफ का सिलेक्शन हो जाएगा, जिनका बिल्कुल ही बिलो मार्क्स है उनका नहीं होगा, अदरवाइज सबका हो जाएगा, ठीक है। ये आप लोगों के लिए एक अच्छी न्यूज़ है। फिर भी अगर गाइस इन सबको लेकर कोई भी आपको डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।